Hi everyone, welcome to the channel EngineersPro. आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे class nine maths exercise 2.5 question number 3। अब हम लोग देखते हैं number three question. Question number three है nine x square plus six x y plus y square. तो इसे हम लोग फार्मूला के द्वारा डील करेंगे। जैसे फार्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो इसे a a square plus b square plus two a b, ये हमारा फार्मूला है। और ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है a square plus b square minus two a b. और एक हमारा फार्मूला होता है a square minus b square, तो ये होता है हमारा ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो इस क्वेश्चंस को करेंगे क्या, हम इस फार्मूले पे बैठाएंगे और करेंगे a square plus b square plus two a b पे। तो ये वाई स्क्वायर क्या दिख रहा है हमें, बी स्क्वायर की तरह, और नाइन, नाइन का मतलब क्या है हमारा, तीन का स्क्वायर हमारा नाइन हो सकता है, है ना। तो ये हमारा, इसे लिख लेते हैं थ्री एक्स का होल स्क्वायर और ये हमारा हो गया वाई स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा ए और ये बी। ओके, अब हमें बीच वाले को पुराना है, तो बीच वाले के लिए क्या करेंगे, two x two a b हमें लिखना है। तो टू इंटू ए हमारा क्या है थ्री एक्स और बी क्या है हमारा वाई, तो थ्री एक्स इंटू वाई, तो वो हमारा हो गया सिक्स एक्स वाई। तो इसे हम लोग लिख लेते हैं two into three x into y, है ना। तो ये हमारा क्या हो गया, ये हम लिख लेंगे two into three x into y. तो ये अब हमारा हो गया ए स्क्वायर, ये हो गया बी स्क्वायर और ये टू ए बी। तो इसका फॉर्मूला हम लोगों ने क्या देखा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, है ना। अब क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे, ए हमारा थ्री एक्स हो गया और बी हो गया वाई, तो इसका होल स्क्वायर। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। अब सेकेंड पे आते हैं। तो सेकेंड क्या है हमारा, four y square minus four y plus one है, तो वन का वन स्क्वायर हो सकता है ना, तो वन स्क्वायर लिख दिया हम लोगों ने। अब यहाँ पे आता है फोर, तो फोर क्या है हमारा, फोर देखने पे क्या पता चलता है, ये हमारा टू का स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा टू का स्क्वायर इंटू वाई स्क्वायर। तो क्या लिख सकते हैं हम लोग, टू वाई का होल स्क्वायर और ये माइनस का माइनस।
अब हो जाएगा हमारा माइनस में टू ए बी हमें लाना है। क्या लाना है, ए माइनस बी का स्क्वायर क्या हो जाता है, A square plus B square minus two A B. अब हमारा ए स्क्वायर हो गया, ये बी स्क्वायर हो गया। अब लिखेंगे टू इंटू ए हमारा है टू वाई, तो टू वाई लिख दिया और बी हमारा वन, ये हो गया हमारा टू ए बी, तो हो जाएगा फोर वाई। क्या हम लिख सकते हैं फोर वाई के बदले two y, two into two y into one, या बिल्कुल। अब क्या करेंगे, माइनस के साथ two into two y into one लिख देंगे। अब ये हमारा हो गया A square plus B square minus two A B. अब इसे हम लोग क्या कर लेंगे, ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे लिख लेंगे। तो ए हमारा हो गया टू वाई और बी हो गया हमारा माइनस वन का होल स्क्वायर, तो ये हो गया हमारा नंबर टू। अब थर्ड क्वेश्चन है हमारा X square minus Y square by hundred. तो ये हमारा हो गया एक्स स्क्वायर, ये हो गया वाई स्क्वायर। तो हम लोग देख रहे हैं ना, A square minus B square बराबर क्या हो जाएगा, A plus B into A minus B. तो यहाँ पे X square minus Y square तो दिख रहा है, अगर एक सौ नहीं रहता तो क्या हो जाता, डायरेक्ट हो जाता प्लस में और एक बार माइनस में। तो सौ के देखने के बाद हमें क्या लगा, इसको लिख लेते हैं X square minus Y square by सौ का हो गया दस का स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा वाई बाई टेन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं बिल्कुल, X square minus Y by ten का होल स्क्वायर। अब हमारा हो गया ए स्क्वायर और बी स्क्वायर के फॉर्म फॉर्म में। तो क्या हो गया, एक बार प्लस करके लिख लेंगे, एक बार माइनस करके लिख लेंगे, है ना। A square minus B square के फॉर्म में आ चुका है। तो लिख X plus Y by ten और एक बार प्लस में लिख लिया, अब एक बार माइनस में लिख लेंगे X minus Y by ten. तो ये हो गया हमारा थर्ड क्वेश्चन।